Sunil Bharti Mittal Indian industry के एक बड़े हस्ताक्षर हैं, जाने माने हस्ताक्षर हैं, एयरटेल कंपनी है उनकी। भारत में टेलीकॉम की क्रांति लाने वाले व्यक्तियों में से एक हैं वो। भारत में टेलीकॉम सेवाओं को एक वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स का बनाने वाले को अगर शुरुआती श्रेय किसी का जाएगा तो सुनील मित्तल साहब का जाएगा। आ, मेरा उनसे थोड़ी बहुत वाकफियत रही है, परिचय रहा है। हमने एक इलेक्शन में भी साथ में ट्रैवल किया है। आज से 10-15 साल पहले हमारा एक इलेक्शन का ग्रुप था एडिटर्स का है रादर, जिसमें एक बार सुनील भारती मित्तल भी हमारे साथ चले थे। तो उनको उनको जाना, थोड़ा नज़दीक से देखा। He is a fitness freak, he enjoys running in Lodhi Garden, he enjoys keeping himself fit, he is a definitely a visionary in terms of his business sense. किस तरह से उन्होंने वर्चुअली फ्रॉम स्क्रैच एक टेलीकॉम कंपनी को खड़ा किया। पहले वो सिर्फ टेलीफोन बनाते थे, जो हैंडसेट्स होते हैं वो बनाते थे उनकी कंपनी, और लेकिन किस तरह से उन्होंने उस कंपनी को एक ग्लोबल कंपनी बनाया और आज इस शिखर पर हैं, तो वो सुनील भारती मित्तल को वो श्रेय जाता है। इस समय उन्हें ऑफ कोर्स बड़ा ज़बरदस्त कंपटीशन मिल रहा है, क्योंकि इंडियन इंडस्ट्री के सबसे बड़े जो हस्ताक्षर हैं, सबसे वेल नोन, सबसे बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं मुकेश अंबानी, उनका रिलायंस जियो काफ़ी हद तक एक डोमिनेंट पोल पोजीशन अख्तियार करने की कोशिश में है इंडियन टेलीकॉम स्पेस में, आ, जिस जिससे एयरटेल की आज उस तरह का जलवा नहीं है जैसे आज से 2-3 साल पहले होता था। But I am I am sure and I wish Mister Mittal all the very best. लेकिन इंडियन टेलीकॉम इंडस्ट्री को चेंज करने का, उसको एक नई दिशा देने का, उसको एक नए जोन में ले जाने का क्रेडिट हमेशा सुनील भारती मित्तल को मिलेगा, उनका रहेगा। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं संजीव श्रीवास्तव और आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। इस हफ्ते हमारे गेस्ट हैं एक ऐसे शख्स जिनका नाम जुड़ा हुआ है भारत में मोबाइल फोन रेवोल्यूशन के साथ, जो पिछले एक दो डेकेड के शायद सबसे बड़े फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर भी हैं, जिन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया सिर्फ 20-25 हजार रुपए से, लेकिन आज मालिक हैं कई अरब रुपयों के। जी हाँ, इस हफ्ते हमारे गेस्ट हैं सुनील भारती मित्तल और हम सुनेंगे उनसे उनकी जिंदगी की दास्तां यानी story. Sunil, thank you very much for giving us time. सबसे पहले ये बताइए, बचपन कैसा था आपका?
बचपन अच्छा रहा, जैसे उन दिनों छोटे शहर का एक बचपन होता है।
कौन सा छोटा शहर था?
लुधियाना में, मैं लुधियाना में जमा पला और पढ़ाई में मेरा दिल कम ही लगता था, तो ज़्यादा खेल कूद में टाइम निकला।
तो सच में दुनिया में सब लोग सही कहते हैं, पता नहीं आप स्कूल कॉलेज ड्रॉप आउट थे कि नहीं, कि की टू सक्सेस is कि जल्दी से पढ़ाई में फेल हो, बड़े आदमी बनोगे। हम ऐसे ही अपने बच्चों को पढ़ाते रहते हैं।
<laughs> देखिए, हम भी आज अपने बच्चों को कोशिश करते हैं कि वो पढ़ लिख लें, ये तो सब माँ बाप का एक तरह का कर्तव्य ही रहता है।
पर मेरा ये मानना है कि एक पढ़ाई जो है वो एक ऐसा एक ज़रिया है जिसके थ्रू एक अच्छी तालीम, अच्छी बेस बनाया जा सकता है। आया कि वो आपको ज़िंदगी में सिर्फ वही चीज़ आपको आगे लेके जाएगी, वो मैं नहीं मानता। तो एक सथाई बेस जिससे बनती है उसको बनाना चाहिए, क्योंकि वो कभी ना कभी ज़िंदगी में काम आती है। मेरी रुचि पढ़ाई में नहीं थी। मैं उन दिनों भी स्कूल में या तो टेबल टेनिस खेली या क्रिकेट खेली। जब कॉलेज पहुँचे तो वहाँ एकदम आज़ादी इतनी मिल गई, कोई देखने वाला भी नहीं था, तो वहाँ तो बिल्कुल ही पढ़ाई बंद हो गई। और फ्लाइंग की, ग्लाइडिंग की और कई चीज़ें की, शूटिंग की, पर पढ़ाई में मेरी रुचि नहीं रहती। तो उस मामले में थोड़ा घर में स्ट्रेस रहता था कि ये बच्चा क्या होगा इसका अगर ये पढ़ेगा नहीं।
और स्ट्रेस में क्या कभी सुनील मित्तल की पिटाई भी होती थी?
हाँ हाँ, पिटाई होती थी, पिटाई होती थी, बिल्कुल होती थी।
अरे वाह, बताइए, भगवान सबके माँ बाप अपने बच्चों को मारे जिससे वो सुनील भारती मित्तल बने।
<laughs>
आजकल तो बिल्कुल आउट ऑफ फैशन हो गया बच्चों की पिटाई होना, बाय the way. तो आपको क्या अड़ोस पड़ोस वाले और आसपास वाले बहुत शरारती कहते थे या शैतान कहते थे या नॉर्मल खेल के कूदने वाला बच्चा?
नहीं, शरारती बोलते थे, शरारती तो ज़रूर बोलते थे, पर उसके साथ साथ एक मेरा सबसे नाता बड़ा एक अच्छा नाता रहा सबके साथ, चाहे पड़ोसी थे, दोस्त थे, मित्र थे, घुलने मिलने वाला मेरा एक एक तरह का व्यवहार था। तो नटखट कहिए, शरारती कहिए, रहता था, पर उसके अलावा अच्छा ही रहा सबके साथ रिलेशनशिप।
हम थोड़ी बचपन की और बात करेंगे, लेकिन एक बात आपने तालीम की करी, तो मैं अभी थोड़े दिन पहले आपका ही भाषण सुन रहा था, तो उसमें आपने ये भी कहा था कि जो तालीम है वो बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि हम सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर्स पहले जैसे पैदा करते थे, मतलब हमें उतनी प्राइड लेनी चाहिए इलेक्ट्रिशियन बनने में, प्लम्बर बनने में, कुछ और बनने में, मतलब उस तरह की करियर ओरिएंटेड एजुकेशन होनी चाहिए।
हाँ, ये मेरा मानना है कि अपने देश में वोकेशनल जो स्किल्स हैं उनको ड्यू रिस्पेक्ट नहीं दी जाती। और बाहर के देशों में आप जब जाइए तो आप उन्हीं लोगों के साथ, उसी काम कार करने वाले लोग, चाहे वो प्लम्बर्स हैं, इलेक्ट्रिशियंस हैं, टेक्नीशियंस हैं, ड्राइवर हैं, उनके साथ सलूक बदल जाता है, हम हिंदुस्तानियों का भी। पर अपने ही देश में उनको उतनी इज्जत नहीं मिलती। और मेरा मानना है कि आने वाले टाइम में एक पूरे दुनिया में एक बहुत बड़ा शॉर्टेज डेवलप होने वाला है इन स्किल सेट्स के लिए। एक बदलाव लाना पड़ेगा कि माँ बाप भी अपने बच्चों को उस एरिया में जाने में रोके नहीं, संकोच नहीं करें।
अच्छा सुनील मित्तल, आपकी बचपन की तरफ वापस लौटते हैं। कोई बहुत खुशनुमा याद बचपन की या कोई बहुत ट्रैजिक याद जिसको बिल्कुल मन अभी भी एकदम से सहम जाता हो?
<laughs> नहीं, एक ही टाइम होता था जब एग्ज़ाम्स का टाइम आता था तो दहशत रहती थी। वो मैंने कॉलेज 1976 में ख़त्म किया जब मैं अठारह साल की उम्र का था।
तो उसके बाद भी करीब दस साल तक अप्रैल में सपने में ऐसा लगता था कि एग्ज़ाम में प्रॉब्लम हो रही है, तो वो प्रेशर बहुत साल तक रहा। तो वो दहशत मैं मान सकता हूँ कि एक, एक मेमोरी है कि वो अप्रैल में जो बिल्डअप होता था फाइनल एग्ज़ाम्स का, वो काफ़ी अरसे तक चला।
बहुत मैं इससे आइडेंटिफाई कर सकता हूँ इस तरह की बात से। अच्छा सर, ये बताइए कि अपने पेरेंट्स से आपने सबसे ज़्यादा बड़ी चीज़ कौन सी सीखी? मतलब कोई कोई एक चीज़ जो सीखी मदर से, फादर से या दोनों से, किसी से भी?
देखिए, बहुत से जब आप ग्रो अप कर रहे होते हैं तो बहुत से इंप्रेशन आप पेरेंट्स से लेते हैं। फादर से खैर मैं बहुत सीखा क्योंकि वो बहुत दानिशमंद, बहुत विजनरी थे अपने एरिया में, पॉलिटिक्स में रहे थे और मैंने उनको कंबाइन करते देखा है कि कैसे सड़क पे जनता से डील किया है या झुग्गी झोंपड़ी में डील किया है और कहाँ यूनाइटेड नेशंस में डिसआर्मामेंट पे जाके भाषण दिया है। तो he could combine the two extremes, one of high sophistication and one of very basic of the basic side. तो ये आज मैं अपने चीज़ बड़े आसानी से मानता हूँ। मेरे को आज आप सड़क पे बिठाइए या आप मेरे को कोई बहुत बड़ी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में मैं इस साल जाके को-चेयर किया, दुनिया के कुछ चंद लोगों ने किया होगा, और दोनों को मैं मैनेज अच्छी तरह कर सकता हूँ। तो ये लर्निंग जो है कि दो एक्सट्रीम्स को कैसे किया जाए, क्योंकि बहुत लोगों को देखता हूँ या वो पलड़े के इस तरफ हैं या उस तरफ हैं, और दो चीज़ों को मैनेज करना, बैलेंस करना बहुत कम लोग कर पाते हैं। तो ये मैं उनसे बहुत अच्छा सीखा।
ये सच में आपने बहुत अच्छा सीखा है, क्योंकि मैं तो आपको इतनी अच्छी तरह जानता नहीं, एक दो दिन की मुलाकात है, लेकिन फिर भी एक इम्प्रेशन ऐसा कन्वे करते हैं आप, जैसे बहुत ग्राउंडेड व्यक्ति हैं, पाँव ज़मीन पे हैं, मतलब आसमान में नहीं उड़ रहे, जबकि उड़ने का पूरा अधिकार है एक लेवल पे। तो वो क्या एक कॉन्शियस एफर्ट रहता है या मतलब मैं कहना तो नहीं चाहता, लेकिन वो किसी तरह का पुट ऑन तो नहीं है ना? मतलब ये भी एक <laughs> दिखावा कि भाई हम ग्राउंडेड हैं, हम बड़े ज़मीन पे रहते हैं और दरअसल माइंड में आसमान में उड़े ही जा रहे हैं। मतलब what is the truth? और अगर
नहीं, मेरे मेरे हिसाब से चाहे वो धीरूभाई अंबानी होंगे या ओरिजिनल आप मानिए कि बिरला और टाटा की फाउंडर्स होंगे, जो लोग खुद अपना कुछ बनाते हैं उनका तो एक सेकंड नेचर होती है कि आप जुड़े रहोगे, क्योंकि आप वहीं से उठे हो। मैं तीस तीस घंटे, पैंतीस पैंतीस घंटे चेयर कार में ट्रैवल किया कलकत्ता से दिल्ली, दिल्ली से बॉम्बे उसी शाम को। ट्रकों पे बैठ के मैंने गोदी में से माल ला के मार्केट में बेचा है, एक बार नहीं सैकड़ों बार किया है। तो ये तो इससे गुजरे हुए हैं हम, तो उसको छोड़ने के लिए एफर्ट करना ज़रूरी होगा। जो लोग छोड़ देते हैं वो एफर्ट करनी पड़ती है, क्योंकि हमने देखा हुआ तो हम इमीडिएटली कोई ऐसी एरिया में जाएंगे, जगह पे जाएंगे तो एक कंफर्ट लेवल डिफरेंट होता है, क्योंकि उसमें से गुजर चुके हैं।
बचपन में कभी आपने सोचा था you will go in for business and you will become a businessman?
हाँ, ये तो करीब तय था। जब पढ़ाई में दिलचस्पी और रुचि नहीं थी तो दो ही कैरियर ऑप्शन थी, एक तो पॉलिटिक्स की तरफ बढ़ जाते और दूसरा था कि अपना कुछ बिजनेस करते। और लुधियाना शहर में एक बिजनेस का एक बहुत आबो हवा है, एक माहौल है, तो इसलिए ज़ाहिर तौर पे एक वो इंस्पिरेशन थी और बहुत छोटी उम्र में, अठारह साल की उम्र में मैं बिज़नेस की ओर बढ़ा।
अठारह साल की उम्र में, और सबसे पहला बिजनेस साइकिल पार्ट्स है?
हाँ, पहला साइकिल पार्ट्स का था जिसमें बृजमोहन मुंजाल जी के लिए, हीरो साइकिल्स वालों के लिए मैंने क्रैंक शाफ्ट बनानी शुरू की, तो उसी से सफ़र ये शुरू हुआ।
और कैसे बनानी शुरू करी? मतलब ये कैसे सोचा कि मैं क्रैंक शाफ्ट बनाना शुरू करता हूँ? कोई बहुत छोटी सी शेड में शेड में शुरू किया या कोई बड़ी सी वर्कशॉप थी?
हाँ, एक बहुत नहीं, छोटी सी एक फैक्ट्री थी, कारखाना बोलिए उसको, जहाँ दो फोर्जिंग हैमर लगे हुए थे, basic raw material steel rods थी, उसको गर्म करके उसकी कुटाई करके वो क्रैंक्स बनती थी।
मतलब किस
और एक बड़ा बेसिक टेक्नोलॉजी, बेसिक प्रोडक्ट थी जिसको हल्की सी वैल्यू एडिशन आप मानिए कि आप बेसिक स्टील को मोल्ड, उसको मोल्ड करके आप साइकिल पार्ट्स में बना के आगे देते थे।
साइकिल पार्ट्स बनाते हुए फर्स्ट कार कब खरीदी आपने? उसकी मेमोरी है आपको?
पहली गाड़ी मैंने खरीदी होगी समझिए कि सेवेंटी नाइन एटी में, बीस इक्कीस साल की उम्र में।
बीस इक्कीस साल की उम्र, अपने पैसों से?
हाँ हाँ बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
हम्म और कौन सी गाड़ी?
उस वक्त गाड़ी भी बीस तीस हज़ार नहीं, उस वक्त मारुति नहीं आई थी, फिएट थी मेरी पहली।
मारुति एट हंड्रेड? अच्छा, फिएट थी। तो क्या क्या याद है उसकी जब नई गाड़ी खरीदी थी, सेकंड थर्ड हैंड?
नो, नहीं, ये नई गाड़ी थी और उसको उन दिनों में क्योंकि बहुत बेसिक गाड़ियाँ मिलती थी तो उसको काट पीट के कुछ थोड़ा फैंसी भी बनाया गया था।
अच्छा, रीमॉडल भी करवाई थी आपने अपनी गाड़ी? <laughs> अच्छा, तो चर्चित हुई थी क्या वो गाड़ी?
पसंद की गई थी।
<laughs> अच्छा अच्छा, ये बताइए कि उन्हीं दिनों जैसे आपने अपनी गाड़ी नए ढंग से तैयार करी, तो 20-21 साल के जब लड़के थे सुनील मित्तल, तो उन दिनों लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए क्या करते थे?
चर्चित तो नहीं कहूँगा।
वो लड़कियों को इम्प्रेस करने के हिसाब से गाड़ी तैयार की गई थी कि खुद को और अपने दोस्तों को इम्प्रेस करने, मतलब क्या एजेंडा क्या था?
देखिए, जब थोड़ा सा आप एक टारगेट बनाते हैं ज़िंदगी में कुछ कि इतने साल के बाद, इस इनकम के बाद आप कुछ अपना पसंदीदा चीज़ लेना चाहेंगे, तो उसी लिहाज से वो लिया तो उसको ठीक किया गया। तो एक ज़ाहिर तौर पे होता है कि जहाँ पे आप अपना इकोसिस्टम है, कम्युनिटी है, उसमें वो चीज़ देखी जाए, उसको पसंद किया जाए, और उसमें उस इकोसिस्टम में उस आ, सब आबो हवा में लड़कियाँ भी शामिल रहती हैं।
सर, मैं लड़कियों की बात कर रहा हूँ, आप इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं। मैं आपसे कह रहा हूँ कि लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए सुनील मित्तल क्या करते थे अपनी जवानी में?
देखिए, एक तो आ, पहली बात तो यह कि मेरे पास बहुत वक्त नहीं था। मैं करीब अठारह साल की उम्र में जब हमारे काफ़ी और दोस्त लोग स्पेशली अच्छे फैमिली से, जो बिज़नेस फैमिली से थे, वो अपना कुछ खिलवाड़ के लिए निकलते थे तो हम काम के लिए निकलते थे। तो बहुत सारा टाइम तो टाइम काम में निकल जाता तो बहुत सीरियस काम है। पहले दिन से ही बहुत मन लगा के एक बड़ा एक मिशनरी जील के साथ काम किया, तो बहुत कम वक्त मिलता था। और जो
लेकिन जिस तरह से आप एक फास्ट ऑपरेटर हैं, जो चीज़ सोचते हैं वो करते हैं, तो कम वक्त को भी कैसे बेस्ट यूटिलाइज किया जाए, ये आपको तब भी आता होगा?
ज़रूर आता था, पर जब भी कुछ टाइम मिलता था उसको एक तरह की अगले अपने बिजनेस के अगले कदम उठाने के तौर पे चलते थे। शाम को जब कुछ दोस्तों के संग बैठे तो दूसरी बात थी, थोड़ा बहुत अपना हंसी मजाक हो गया, पर सीरियस परसूट उस वक्त कोई कि लड़की के पीछे भागे वो नहीं हुआ।
नहीं हुआ।
नहीं।
चलिए कोई नहीं, it is never too late mister Mittal.
आज ये बताएँ, was it love at first sight for you? How did you meet your wife?
Well she is a you know sister of a बहुत हमारे मित्र हैं जिनकी uh, बीवी की वो बहन है, तो उन्हीं के संग में मिला। और ये बाहर से uh, आ, आ, मेरी बीवी स्कॉटलैंड से है, तो वहाँ से विज़िट कर रही थी इंडिया, अपने फैमिली के पास आए हुए थे, वहाँ पे हमारी मुलाकात हुई और करीब करीब उस वक्त तय हो गया कि हम
जैसे ही मिले वैसे ही समझ में आ गया आपको कि बस
एक आध दिन में समझे। और
हम्म एक आध दिन में कैसे समझे, थोड़ा समझाएंगे प्लीज़?
हम <laughs> नहीं, ऐसे लगा कि यहाँ पे अपना एक केमिस्ट्री बन सकती है और आगे बढ़ सकती है बात।
क्या मतलब
और बीस पच्चीस दिन में हमारी शादी हो गई थी, वो बहुत लंबा टाइम नहीं लगा हमें।
अरे टाइम तो है ही नहीं ना आपके पास, सारा इशू ही है।
टाइम नहीं है।
<laughs> तो लेकिन फिर भी माफ़ करिएगा, मैं थोड़ा सा इस पहलू पे दोबारा आना चाहूँगा। मतलब वो पहले दिन, आपकी पत्नी का क्या नाम है?
नहीं ना।
तो जब आपने नायना जी को सबसे पहले देखा तो मतलब क्या क्या मतलब एक दिन में आपके समझ में आया आपको, लेकिन क्या पहले घंटे में ही घंटियाँ बजी माइंड में या दिल में? मतलब आपने कहा केमिस्ट्री, मतलब how did you feel? मतलब कि जिस लड़के के पास टाइम नहीं था, जो बहुत करियर कॉन्शियस था, जो एक फोकस्ड बंदा था, उसको एक दिन में ये क्लैरिटी आ गई या दो दिन में आ गई, तो कैसे वो प्रोसेस रहा? Why don't you share it with us a little?
नहीं देखिए, मैं उस वक़्त करीब साढ़े पच्चीस साल की उम्र थी मेरी उस वक़्त। उससे पहले भी थोड़ा दबाव था घर वालों की तरफ से कि शादी वादी की जाए, और मैं अकेला दिल्ली में रहता था, फैमिली पूरी लुधियाना में रहती थी। और उनको मालूम था कि मेरा थोड़ा स्वभाव भी शरारती टाइप है, तो उन उस तरह के बच्चों पे प्रेशर थोड़ा बढ़ जाता है कि शादी वादी करके सेटल डाउन हो जाओ। तो उस लिहाज से जब मैं मिला तो एक माइंड पे ये था कि हम इसलिए मिल रहे हैं कि यहाँ कुछ बातचीत बढ़ सकती है आगे। तो जब मैं मिला तो मेरे को लगा कि जैसे मेरी पसंदीदा मेरे एक माइंड में तस्वीर है, उस लिहाज से ये फिट हो रही है।
तो वो क्या तस्वीर थी?
एक अच्छी लड़की जो जैसे कि मैं अब आगे बढ़ूँ तो पीछे जो घर बार है, गृहस्थी है, उसको संभाले जाए, उसको एक सॉलिड फाउंडेशन दी जाए, तो अच्छे संस्कार, अच्छी कल्चर और देखने में अच्छी और अच्छे बैकग्राउंड से आई हो। तो ये सब चीज़ में, क्योंकि उनकी बहन को मैं जानता था काफ़ी अच्छी तरह, तो मेरे को इसी लिहाज से काफ़ी बैकग्राउंड मालूम थी कि किस किस्म की बैकग्राउंड से आ रही है।
एंड सुनील मित्तल, ये आपका क्या पहला इश्क था या उससे पहले कभी आप बड़े किसी के लिए बर्बाद हुए थे?
नहीं नहीं, बर्बाद तो कभी नहीं हुए, छोटा मोटा कहीं आँख की टकराव तो हो ही जाते हैं, पर ऐसा कोई ख़ास बर्बादी वाला कारण नहीं था।
अच्छा, किसी लड़की में या महिला में अ, सबसे ज़्यादा इम्प्रेसिव चीज़ कौन सी लगती है आपको?
देखिए, एक पूरा पर्सोना ही होता है, एक ख़ास चीज़ को आपको आँख नाक कान को पकड़ के तो बोल नहीं सकते, एक पूरा पर्सोना होता है।
कई लोग बोलते हैं ना, नीरा मैं तो आंखों पे मर मिटता हूँ, कोई कहता है ये, कोई कहता है बाल, कोई सो
अच्छा, नहीं, मेरे हिसाब से पूरा पर्सोना, एक पूरी पर्सनैलिटी एक इंडिविजुअल की काउंट होती है। बहुत सी ऐसी लड़कियाँ होती हैं जो दिखने में आम तौर पे जो एक ऑर्डिनरीली ब्यूटीफुल बोला जाता ना हो, पर बहुत अदरवाइज़ इम्प्रेसिव हो सकती हैं। एंड इक्वली बहुत ही खूबसूरत लड़कियाँ ज़रूरी नहीं कि आपको भाएँ। तो एक बार मैं मानूँगा कि पूरा परसोना ज़रूरी होता है।
अच्छा सर, ये तो सब आपसे पूछते हैं कि कंपनी कैसे चलाई जाए और अच्छी कैसे चलाई जाए, लेकिन आपने नायना जी से शादी करी, माशाअल्लाह आपके तीन इतने बढ़िया बच्चे हैं, आप उनके साथ इतना क्वालिटी टाइम बिताते हैं, तो एक सक्सेसफुल मैरिज के क्या सीक्रेट होंगे बनाम सुनील मित्तल?
देखिए अगेन इसका कोई एक पैमाना नहीं है, हर का अपना फार्मूला वर्क करता है।
हम्म।
मेरे लिए एक ट्रांसपेरेंसी जो है, एक मेरा एक बड़ा कैरेक्टर है, चरित्र है, और वही मैंने एक घर में रखा है। तो अगर मैं रात को लेट आया हूँ तो सबको मालूम है मैं कहाँ हूँ, मेरा अगले दिन का दस दिन का बीस दिन का प्रोग्राम एक खुली किताब रहती है, कहाँ ट्रैवल कर रहा हूँ, किससे मीटिंग है, क्या, एक बहुत खुला रहता है मेरा। और उससे मेरे को लगता है ख़ास तौर पे बहुत जो व्यस्त वक्त व्यक्ति हों, उनके आज आस पास अगर लोगों को सब पता हो दिन रात उनकी क्या एक्टिविटी है, तो एक कंफर्ट रहता है, वो एक ट्रस्ट डेवलप हो जाता है कि बड़ा ओपन ट्रांसपेरेंट एक रिलेशनशिप है। और दूसरा, जब घर में ज़रूरत हो आपकी तो आप अवेलेबल रहें, और जहाँ की आपकी वाइफ ही अंडरस्टैंड करे कि एक एक मिशन पे चल रहा है और उसको सपोर्ट करनी है और उसके साथ जुड़ जाए, तो बहुत आसान हो जाता है। और मेरे केस में मैं एक बहुत शुरू से जब बहुत बड़ा व्यापार बिजनेस भी नहीं था, एक पब्लिक फिगर में ज़रूर बन गया। तो हर रोज़ फैमिली के मेंबर देख सकते हैं आप क्या कर रहे हो, क्या डेवलपमेंट हो रही है, कौन आगे बढ़ रहा है, कहाँ पे अटैक हो रहा है। तो एक सबका जब कॉमन मिशन बन जाता तो आसान हो जाता। तो मेरा अपना पर्सनल रिलेशनशिप बच्चों के संग उसी तरह और वाइफ के संग उसी तरह रहा है। और कोशिश करता हूँ कि वीकेंड जो है वो घर में संडे, सैटरडे तो काम चलता है, संडे एक ऐसा दिन है जिसमें घर पे थोड़ा टाइम लगे, थोड़ा बैठ के इकट्ठे बातचीत करें। और मैं ये समझता हूँ कि मेरी वाइफ का सबसे बड़ा जो एक ट्रिगर पॉइंट है जो मैंने ढूंढा है कि अगर मेरा बच्चों से सब मामला फिट है तो उसके साथ सब ठीक है। तो कई लोग कुछ करते हैं अपने बीवी को खुश करने के लिए, मेरे को ज़्यादा करना नहीं पड़ता क्योंकि मेरा बच्चों के संग अगर मैं टाइम दे दूँ तो उसके लिए फिर बाकी सब चीज़ें माफ़ हो जाती हैं।
एक आपने ट्रांसपेरेंसी और सब कुछ पत्नी को बताने वाली जो बात करी और घर वालों को मालूम रहे, उससे मुझे ऐसी अनरिलेटेड सा किस्सा है, पता नहीं सुना भी कर रहा हूँ। हमने लालू जी का इसी शो पे इंटरव्यू किया था, तो उन, <laughs> उन्होंने क्या कहा, उनसे मैंने पूछा था कि भाई आपकी राबड़ी जी के साथ सही इक्वेशन है नहीं है, उन्होंने कहा हमारी बहुत सही इक्वेशन है क्योंकि हम दोनों को मोबाइल फ़ोन पे बात करनी नहीं आती। <laughs> नहीं तो आजकल बीबियाँ बस पूछती रहती हैं मिला मिला के, आप कहाँ हो जी, आप कहाँ हो जी। <laughs> सो तो because you are the founder of the mobile revolution, but do you actually be on touch a lot over phone?
नहीं, जब मैं काम पे होता हूँ तो नहीं, कभी कोई बहुत ज़रूरी बात हो जाए, पर अगर मैं गाड़ी में जैसे निकलूँगा तो बात कर लूँगा, अगर ट्रैवल कर रहा हूँ तो, पर नहीं भी बात करूँ तो पता है उनको मेरे ऑफिस के ज़रिए या डायरेक्टली मैं कहाँ हूँ, किससे मिल रहा हूँ, क्या है, तो एक बड़ा नेटवर्क कनेक्टेड एनवायरनमेंट है बहुत।
तीन बच्चों के आप फादर हैं और इतनी बड़ी कंपनी चलाते हैं, इतने शेयर होल्डर्स हैं, लेकिन एक फादर, पिता होने का एहसास, अनुभूति, एक्सपीरियंस वो कैसा है और क्या फील करते हैं आप?
देखिए, हमेशा वो तो एक ऐसा एक्सपीरियंस है, जो भी कोई बाप होगा हमेशा एक अच्छी फीलिंग ही उसके लिए होगी बच्चों की तरफ। और कई बहुत वक्त दे पाते हैं, कई कम वक्त दे पाते हैं, और कुछ लोग वक्त दे पाते हैं तो अटेंशन नहीं दे पाते। हर तरह का एक रिलेशनशिप होता है। मेरे लिए बड़ा एक बढ़िया रहा है कि मेरा बच्चों से लगाव शुरू से बहुत रहा है। राइट फ्रॉम द बिगनिंग, जब बहुत छोटे थे तब से ही हाथों में जमे पले, तो एक कनेक्शन मेरा बहुत बच्चों से बहुत डीप है। मैं शायद वक्त इतना नहीं लगा सकता जितने शायद मेरे और मित्र लोग लगा सकते हों, पर मैं ये कह सकता हूँ कि अपने पीयर्स में बाकी लोगों के बनिस्बत मेरा जो एक कनेक्शन है, जो एक मेरा कांटेक्ट है, बड़ा हाई है। बच्चों के साथ आज भी मैं स्पोर्ट्स खेलता हूँ, आज भी उनके साथ स्कीइंग करता हूँ।
क्या खेलते हैं?
तीनों टेनिस खेलते हैं हम, हर तरह के स्पोर्ट्स हम करीब करीब कर लेते हैं। और आ, मेरी लड़की बहुत इंटरेस्टेड है पॉलिटिक्स में, फ्रेंच में, इंटरनेशनल रिलेशंस में और वर्ल्ड अफेयर्स में। उसमें अगेन मेरी अपनी रुचि बहुत है, तो हमारा वो भी कनेक्शन बना रहता है। क्या पढ़ रहे हैं, क्या कोर्स कर रहे हैं, क्या हो रहा है, करीब करीब मेरे को मालूम रहता है हमेशा क्या हो रहा है।
चूँकि आप कामयाबी, सफलता, सक्सेस की एक मेजर से बने हैं अपनी लाइफ टाइम में, तो अगर मैं सुनील भारती मित्तल से पूछूँ कि सक्सेस की, कामयाबी की परिभाषा, डेफिनेशन क्या होगी, तो क्या होनी चाहिए?
देखिए, हर आदमी के लिए एक सफलता, सक्सेस अलग मायने रखती है और हर लंबे सफ़र में इसकी डेफिनेशन बदलती भी रहती है। जिसको आज आप सफलता मानते हैं वो कल सफलता नहीं रहती है, वो एक बेसिक गिवन हो जाती है और फिर आपको सफलता उसके ऊपर बनानी पड़ती है। तो अपने इस इकतीस, साढ़े इकतीस साल की जर्नी में मैं मानता हूँ कि शुरू की सफलताएँ तो ये होती थी कि शाम को अपना दिन कट जाए, पैसा कहीं से पहुँच जाए ताकि अगले दिन सप्लायर्स की पेमेंट हो जाए, मंथ एंड पे लेबर की पेमेंट हो जाए, एक क्रेडिबिलिटी बैंक में बने, कुछ साख बने। तो ये अर्ली सफलताएँ होती हैं ताकि आप अपना कारोबार व्यापार जो बना रहे हैं, जो अपना छोटा छोटा संसार बसा रहे हैं, उसमें आप अपना रोज़ का जो आपकी कमिटमेंट है वो पूरी हो। फिर उसके बाद आप कुछ अगला कदम उठाते हैं, कुछ बड़ी एक चीज़ करने की कोशिश करते हैं, तो वो एक सफलता का पैमाना बन जाता है। ये अगर आप बिज़नेस लाइफ में देखिए तो इस तरह पैमाने बढ़ते जाएंगे। आज कल बीस हज़ार रुपया था तो आज आप बीस बिलियन डॉलर की बात करोगे, तो वो पैमाने बड़े हो जाते हैं सफलता के। पर कोर जो है उसकी, मैं मानता हूँ सफलता की, वो है कि अगर आप शाम को जब अपना काम ख़त्म करें तो एक थोड़ी सी गुदगुदी होनी चाहिए कि आपने अच्छा दिन बिताया है और आपका आने वाला जो दिन है, आने वाले जो वक्त है, वो एक अच्छी आपको इमेज दे रहे हैं। तो मेरा मानना है कि सफलता अपने आदमी के अंदर रहती है और वो आपको हरदम एक फीलिंग देती है कि आप एक ठीक दिशा में जा रहे हैं।
और बहुत सारे सुनने वाले हमारे सफलता का मंत्र भी आपसे सीखना चाहेंगे, तो क्या ये कामयाबी आसानी से तो दुनिया में कुछ भी नहीं मिलता है, तो बड़ा क्लीशेड सा सवाल है मेरा, लेकिन क्या आसानी से मिली और नहीं मिली तो उसका सीक्रेट क्या था?
देखिए, सफलता आसानी से नहीं मिलती। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि क्योंकि जो आसानी से मिल जाता है आप उसको मान लेते हैं कि ये तो हो गया और फिर उसके आगे बढ़ना चाहते हैं। तो इसलिए आसान सफलता कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि जो मिल गया आपने उससे आगे बढ़ना है। पर मेरा एक बड़ा मूल मंत्र रहा है इस सफलता के सिलसिले में, और इसको मैंने बड़ा क्लोजली अपने आप से जोड़ा है, बांधा है, और अपने बच्चों को और जिसको भी यंगस्टर्स को जब मैं मिलता हूँ कॉलेज यूनिवर्सिटी में, यही बात उनको बताता हूँ कि अगर आपको if you have the luxury to do what you like as oppose to liking what you do, इस दो लाइंस में सारा दुनिया का सारा है मेरे हिसाब से। और मेरा मानना है कि जब आप किसी को फोर्स करिए कि डॉक्टर बनिए, लॉयर बनिए, कुछ और बनिए, जो उसका पसंदीदा मन की बात ना हो, तो उसमें एक एवरेज लाइफ तो वो बिता सकता है, पर एक स्पेक्टेकुलर सक्सेस नहीं बना सकता।
मैं थोड़ा सा डेविल्स एडवोकेट यहाँ प्ले करूँ कि सुनील मित्तल तो बहुत एक फेरी टेल स्टोरी हुई या हार्ड वर्क स्टोरी हुई कि उन्होंने वही किया जो वो करना चाहते थे, लेकिन आपके हज़ारों एम्प्लॉयज़ में से ऐसे सैकड़ों एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं जो उस कैटेगरी में होंगे, ये काम कर रहे होंगे जो दरअसल उनकी ड्रीम नहीं थी या वो नहीं चाहिए। तो उस उन सबको मोटिवेट करके रखना, खुद को मोटिवेट, हर सोमवार आप अपनी मेज़ के पीछे आके बैठ जाएं, great, you are a self starter, motivated, you have everything to aspire for. उन सबको मोटिवेट कैसे करते हैं?
नहीं, अच्छा सवाल है, ये बहुत अच्छा सवाल है।
सच
और ये जब मैं जाता हूँ हिंदुस्तान में पूरी तरफ दौरा करता हूँ, सैकड़ों लोग, हज़ार लोग के साथ बैठता हूँ, ये चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ, हर बार रिमाइंड करता हूँ कि आप में से जितने लोग यहाँ बैठे हैं, अगर सोमवार सुबह जब आप ऑफिस की तरफ बढ़ते हो तो अगर आपके दिल में वो एक उमंग, एक खुशी नहीं होती, तो आप अपने आप से ये क्वेश्चन पूछिए, क्या हो रहा है आपके साथ गलत, आप गलत स्लॉट में हैं, आप कुछ और करना चाहते हैं। और अगर आप यहीं रहना चाहते हैं या थोड़ा सा उसमें कुछ बदलाव लाना चाहते हैं तो जाके दो चार कॉलर खींच दीजिए शाम को, पर अपने इस एरिया में मत रहिए जो डिस्कम्फर्ट का कि हम गलत जगह पे हैं, क्योंकि वो फिर आदमी सक्सेसफुल कंपनी में नहीं हो पाएगा।
ये कॉलर खींच लीजिए वाले एक्सप्रेशन का एग्जैक्ट मतलब क्या है? मतलब दूसरों ने कॉलर खींच लीजिए, अपने कॉलर खींच लीजिए, किसी को कॉलर पकड़े मारिए, क्या करिए मतलब?
<laughs> नहीं, मेरा ये कहना नहीं, अपने बॉस का।
शेक योरसेल्फ अप। बॉस का आ, आपके किसी ने कॉलर खींचे?
हाँ, हम तो पूरा कहते हैं खींचिए, जब उनको थोड़ी तकलीफ हो तो हमें खींच दीजिए हमारा कॉल। तो this is a manner of saying कि आप जाके सवाल पूछिए और बोलिए कि ये ठीक नहीं हो रहा। और आप दुनिया में देखेंगे कि बढ़िया से बढ़िया सक्सेसेस जो हुई हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स के एरिया में हुई हों या साइंस के एरिया में हुई हों या आर्ट के एरिया में हुई हों, जो एक्सेप्शनल सक्सेसेस हुई हैं वो वही हुई हैं जहाँ पे उन्हीं लोगों ने की है जो उसमें जी जान से लगे और उनको मज़ा आया। और उसमें फिर तकलीफ़ें भी आएंगी, दिक्कतें भी आएंगी, आप उसको क्रॉस कर लेंगे क्योंकि आपको मज़ा ही उसमें आ रहा है, तो दिक्कत नहीं होगी।
और सच में ये जो सफ़र है, अब इतनी सब बातें करना एक वो है, बीस हज़ार रुपये से यहाँ तक पहुँचना, लेकिन ये बताइए कि क्या सच में इस सफ़र के दौरान कई बार ऐसा लगा कि जो कुछ भी हाथ में है वो निकल जाएगा? मतलब क्या रिस्क लेना भी एक कामयाबी का बड़ा वो है, अपार्ट फ्रॉम जो आप कह रहे हैं?
नहीं, यकीनन है। I mean, मैंने तो बहुत बार अपनी पूरी कंपनी दाव पे लगाई है, एक बार नहीं दर्जनों बार लगाई होगी। अब पिछले दस साल में ऐसी नौबत नहीं आई, आ, पर ये मानता हूँ कि पाँच साल पहले भी, आज से पाँच साल पीछे जाएँ तो कंपनी का शेयर जो आज आठ सौ साढ़े आठ सौ है तो बीस रुपये पे पहुँचा हुआ था और कंपनी की जो वैल्यू थी उसकी जो इन्वेस्टमेंट है उससे भी आधी चल रही थी। तो एक टाइम था, पर उस वक्त ये नहीं था कि आ, सब ख़त्म हो जाएगा, खेल ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि बहुत बढ़ चुके थे आगे, कितना भी उसमें दिक्कत आती तो एक लेवल बन चुका था। आप हिंदुस्तान के तीसरे नंबर पे नहीं होते तो तीन सौ नंबर पे होते, या अगर सौ करोड़ में तीन सौ नंबर पे भी हो तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। पर ये कहने के बाद मैं ये भी कहूँगा कि अब आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर होल्डर्स की, अपनी दसियों हज़ारों लोगों की बहुत बड़ी है। आज आप अपनी कंपनी को दाव पे नहीं लगा सकते, तो रिस्क टेकिंग से आप आज मैनेजिंग रिस्क पे पहुँच गए हैं।
पैसा कितना इंपॉर्टेंट है, मतलब आपकी लाइफ को कितना चेंज करता है? जब आपने फिएट खरीदी उसमें और आज के दिन में बुनियादी लाइफ में क्या फ़र्क महसूस करते हैं?
पैसा आपको कुछ बेसिक इंग्रेडिएंट्स ऑफ लग्जरी देते हैं, जो चीज़ें आप पहले आप ट्रेन में बॉम्बे जाते थे, अब आप अपना चार्टर करके जेट जा सकते हैं, अब कल को अपना प्लेन पे जा सकते हैं, तो ये फ़र्क हो जाता है। पर दोनों ही सफ़र है, उस वक्त वो भी ठीक लगता था, आज ये भी ठीक है। आ, आज आगे आप अपार्टमेंट में रहते थे या छोटे घर में रहते थे, आज बड़े घर में रह सकते हैं, अच्छे एड्रेस पे रह सकते हैं, अच्छी कॉलोनी में रह सकते हैं। इस तरह के, हाँ, मैं अमिता शेरगिल पे, पर ये ज़िंदगी में ये बदलाव आप कर सकते हैं।
कहाँ रहते हैं आप? अमृता शेरगिल मार्ग पे रहते हैं ना?
पर आया कि मैं उस अपार्टमेंट में जहाँ से मैंने अपनी ज़िंदगी शुरू की उसमें खुश नहीं था, ऐसी बात नहीं है, उसमें भी उतने खुश थे जितने आज हैं। तो ये चीज़ों का एक रिलेटिव इंपॉर्टेंस हो जाता है कि एब्सोल्यूट इंपॉर्टेंस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे हिसाब से। तो पैसा आपको बांधता भी है क्योंकि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, जो चीज़ें आप पहले कर सकते थे आज करने में दिक्कत होती है। एक सोसाइटी में जब आप एक पोजीशन पाते हैं तो आपकी रिस्ट्रिक्शन भी बढ़ जाती हैं, जो चीज़ आम तौर पे आप कर सकते हैं वो आप नहीं कर सकते अगर आपका दिल भी करे तो। तो ये चीज़ें अपने एक नज़रिए से देखने वाली बात है, पर पैसा कुछ हद तक ज़रूरी है, उसके बाद उसका मेरे हिसाब से कोई मायने नहीं,
और मित्तल साहब, ये भी एक बहुत लाइन है जो मैं रिपीट करूँगा, आप डोंट टेक ऑफेंस, मेरे कोई ऐसे नहीं है, लेकिन जो ये सब कहते हैं कि behind every fortune there has to be a crime, मतलब जो पहला करोड़ या पहला दस करोड़ होता है उसके पीछे ज़रूर कुछ गड़बड़ होती है, कुछ अनस्क्रूपलस होना पड़ता है। क्या ये बात सच है?
कतई नहीं। ये एक मिसफॉर्चून है अपने इमर्जिंग इकॉनमीज़ की कि कुछ ऐसे दाग लग जाते हैं जो बिज़नेस कम्युनिटी पे कुछ लोग आते हैं जिसकी वजह से एक जनरली पेंट हो जाता है पूरा दृश्य कि कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ता है। ऐसी कतई बात नहीं है। और ये आप जाइए आप एडवांस कंट्रीज़ में, यहाँ वहाँ बात नहीं उठती है। आज आप यूके में, अमेरिका में माइक्रोसॉफ्ट गराज से निकल के सब दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन गई, वहाँ कभी क्वेश्चन नहीं होगा। आप हिंदुस्तान में, आप इंडोनेशिया में, आप पाकिस्तान में, श्रीलंका में और मे बी साउथ अमेरिका में, यहाँ जाएंगे रशिया में, अगर कोई तेज़ी से बढ़ेगा तो उसमें तक कुछ तो गड़बड़ हुई है, क्योंकि कुछ केसेस में गड़बड़ होती है और उसकी वजह से सारे के सारे पेंट हो जाते हैं। दूसरा एक और एनालिसिस कहूँगा कि काफ़ी लोग ज़िंदगी में जो कुछ नहीं कर पाते उनके लिए एक बहुत आसान एक एक्सक्यूज़ बन जाता है कि क्योंकि हम नहीं ऐसा कर रहे तो हम वहाँ नहीं पहुँच पा रहे।
कुंठित लोगों की बात होती है।
तो इसलिए मेरा मानना है कि ये नहीं कहूँगा कि सत सौ प्रतिशत इसमें हर आदमी ठीक कदम लिए होंगे, कुछ लोग खराबी करते हैं, उसकी वजह से सबको एक रॉन्ग पेंट किया जाता है।
और जो कंटेम्प्रेरी आपके हैं बिजनेस कम्युनिटी में, बिजनेस लीडर्स, उनमें आपके फेवरेट्स कौन हैं?
देखिए, हमारा एक हमेशा रहा है कई सालों तक कि अगर हम टाटास के जो एक वैल्यू सिस्टम है और रिलायंस की जो स्पीड है इसको ब्लेंड कर लें तो एक बड़ा आइडियल कॉम्बिनेशन बनेगा। और मेरा मानना है कि भारती उस कॉम्बिनेशन का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है।
अब मैं आपको थोड़ा सा एम्बेरस ज़रूर करूँगा, कौन से रिलायंस की बात कर रहे हैं आप? <laughs>
<laughs> देखिए, दोनों ही मेरे मानना कि हाँ, मतलब अभी दोनों जो आ, उनके आ, भाग हैं जो रिलायंस के, दोनों में एक हंगर जो है, जो स्पीड है, एग्जीक्यूशन है, वो है।
धीरू अंबानी के रिलायंस की। What does Bharti stand for? Sunil Bharti, Bharti is your whose name? अरे, और मैं हमेशा सोचता था कि पता नहीं या तो पत्नी का नाम होगा या मदर का नाम होगा।
नहीं, भारती एज इंडियन उन्होंने अपनी एक नया सरनेम दे दिया हमें, अब वो मिडिल नेम बन गया।
यस, अब समझ गया। वाह, वेरी गुड। अच्छा ये बताइए, लाइफ की बिगेस्ट रिग्रेट क्या है आपकी?
कोई ज़्यादा रिग्रेट्स नहीं है कि जब इतना एक आपने खुद ही मेंशन किया तो मैं उसी वर्ड को यूज़ कर रहा था, एक फेरी टेल जब ऐसा रन हुआ हो तो छोटी मोटी रंजिशें, छोटी मोटे रिग्रेट्स तो होते हैं, पर कुल मिला के बिग I think इस जर्नी में अगर एक हाई पॉइंट माना जाए तो आ, हिंदुस्तान की पहली मोबाइल कॉल करना एक हाई पॉइंट था।
ओके, बिगेस्ट हाई, सबसे हाई पॉइंट?
एक बहुत सालों से एक ऐसा था कि ऐसी एक ट्रांसफॉर्मेशनल चीज़ की जाए जो हिंदुस्तान में पहले नहीं हुई हो तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो।
आपने बताया थोड़ी देर पहले कि स्पोर्ट्स पसंद करते हैं and I can you know we can see you quite a fit you know अभी भी कुछ वर्जिश वगैरह में विश्वास रखते हैं या मतलब how do you maintain yourself?
नहीं, मैं करता सुबह एक से सवा घंटा, चार दिन कम से कम, कोशिश पाँच दिन की रहती है हफ्ते में मैं एक्सरसाइज करता हूँ। मैं लोधी गार्डन सुबह जाता हूँ, अगर ट्रैवल करता हूँ तो जहाँ कोई बाग बगीचा मिल गया वहाँ कर लिया, नहीं तो फिर ट्रेडमिल और होटल का जिम जिम्नेजियम और उसके अलावा थोड़ा योगा और थोड़े वेट्स।
अच्छा, and favourite sport?
Favourite sport आप you know कुछ हद तक आप कह सकते हैं कि टेनिस है, कम खेलता हूँ, बहुत कम टाइम मिलता है, पर अगर सब में से कुल मिला के तो मैं टेनिस ही मानूंगा। हालांकि मैंने करीब करीब स्पोर्ट्स का जितना भी होगा सब स्वीप लिया होगा, कोई ऐसी स्पोर्ट्स छोड़ी नहीं होगी। स्कूबा डाइविंग भी की, स्कीइंग भी की, टेबल टेनिस भी, टेनिस भी, क्रिकेट का कैप्टन मैं रहा, अपनी मेरी टीम होती थी बचपन में, तो हर तरह की स्पोर्ट्स मैंने की है, flying, gliding पर
Flying, gliding, scuba diving. डर वगैरह लगता है कभी एडवेंचर स्पोर्ट्स के नाम पे?
नहीं, नहीं लगता, नहीं लगता।
नहीं लगता? क्यों?
बस एक स्वभाव है। मैं, मैं अभी रिसेंटली जब स्कीइंग करके आया तो बहुत ऊपर से जाके मैंने स्कीइंग की, तो हमारा इंस्ट्रक्टर भी बड़ा परेशान था कि अगर आप ये दूसरी बारी कर रहे हो तो थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। मैंने देखी जाएगी अभी।
नहीं तो उस समय आपको you are responsible towards your shareholders.
I am, but I am also quite confident that I will manage. And एक मिसाल के तौर पे जब मैंने स्विमिंग शुरू की तो मेरे को अभी तक याद है, मैं पूल के अराउंड एक दो बार घूमा तो फिर मैंने डीप एंड की तरफ ही कूदा और स्विमिंग की फिर मैंने। तो मेरा थोड़ा स्वभाव, मैं, मैं एडवेंचर जो एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं उसमें मेरी रुचि रहती है।
अच्छा ये बताइए, favourite film, favourite film actress?
फ़िल्में में जो मेरे को पसंद रहती है कि आप कोई एक फ़िल्म पूछेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, थोड़ी इन, इन, इंटेंस हो जो, जिसमें थोड़ी आ, अच्छी स्ट्रॉन्ग स्टोरी हो, तभी मैं फ़िल्म देख पाता नहीं तो मैं बीच में उठ जाऊंगा।
कई बताइए, कई बताइए।
तो इसलिए मेरे लिए फ़िल्म की एक इंटेंसिटी होना ज़रूरी है। हिंदी फ़िल्मों में जो मेरे को अच्छी लगी वो ये अपनी आमिर खान वाली पिक्चर थी रंग दे बसंती, I enjoy it. और इस तरह की मूवीज़ मेरे को पसंद रहती हैं जिसमें एक या तो कोई सोशल स्ट्रॉन्ग मैसेज हो या हिस्ट्री से।
पसंद है, मतलब मैसेज के साथ। भारत एक बहुत ही एक्साइटिंग फेज में है, एक्साइटिंग मोड पे खड़ा हुआ है, अलग अलग लोग अलग अलग प्रेडिक्शंस कर रहे हैं। आ, सुनील मित्तल की क्या प्रेडिक्शन है?
देखिए, मेरा मानना है कि अपना भारतवर्ष एक बहुत ही ऐसी कगार पे खड़ा है कि इसमें अगर अगले पाँच, दस, पंद्रह, बीस साल का पैमाना लगाया जाए तो जो उन्नति हम देख रहे हैं ये चलती रहेगी, इसमें कोई रुकावट आने वाली नहीं है। इसमें दो तीन पहलू हैं। एक तो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है, इतने लोग यहाँ पे हैं जो एक कंज्यूमर्स हैं।
और दूसरा एक बहुत यंग ये नेशन जो है, और दुनिया भर को इन लोगों की ज़रूरत रहेगी, किसी फॉर्म में ऑफ शोर ड्यूटी करें या ऑन शोर जाके काम करें, तो ये सब हिंदुस्तान से जुड़े रहेंगे। रेमिटेंसेस बढ़ रही हैं बाहर से एक्सपर्ट्स की, और हिंदुस्तान में भी इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ रही है। तो मेरा मानना है कि इकोनॉमिकली तो हिंदुस्तान काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ता रहेगा। तो जो इकोनॉमिस्ट ने ये दिया कि ट्वेंटी फोर्टी में इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी होगा, ज़ाहिर तौर पे होगा, इसमें कोई शक ही नहीं है।
मेरी भी एक प्रिडिक्शन है। मेरी प्रिडिक्शन ये है कि सुनील भारती मित्तल बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन तो हो ही गए, और भी एग्रीकल्चर और रिटेल की दुनिया में भी धमाके करेंगे, लेकिन आप जाएंगे पॉलिटिक्स में।
<laughs>
कमेंट मुझे लग रहा है आपकी बात से, मतलब जिस ढंग से आप बात कर रहे हैं उससे एक पब्लिक पर्सोना कहीं छुपा हुआ है आप में, वो भी एक एक एस्पिरेशन है।
देखिए, पब्लिक लाइफ में कोई रोल अदा करना मेरे लिए कोई दिक्कत वाला काम नहीं है। एक मेरे स्वभाव में है। आज भी मैं हज़ारों लोगों से मिलता हूँ अपनी कंपनी में, व्यवसाय में, यूनिवर्सिटीज़ में, स्टूडेंट्स में, बहुत एक्सटेंसिवली मैं ये काम करता हूँ। और मेरे को लगता है कि मैं काफ़ी अपने लोगों को इंस्पायर कर पाता हूँ अपनी बातचीत से, एक ऑनेस्टी से जो एक उनको एक विजन देता हूँ। पर आया कि वो पॉलिटिक्स में चले जाएगा, वो लाइन क्रॉस करेगा, ये चार पाँच साल पहले तो एक सपना था मेरा कि मैं ये शायद पचास साल की उम्र तक ये मूव करूँगा। तो इसलिए मेरा बिज़नेस से बहुत, बाकी जैसे बिज़नेस फैमिलियों से मैं देखते बहुत जुड़े हुए हैं, उतना मैं जुड़ा नहीं हुआ हूँ कि मैं बिज़नेस से बहुत पकड़ के बैठा हूँ। मैं बहुत ही एक एम्पावर्ड किस्म का मैनेजर हूँ जिसमें अपनी चीज़ें मैं छोड़ता रहता हूँ। पर आज मेरे को लगता है चार पाँच साल के सफ़र के बाद कि शायद वो लाइन में क्रॉस नहीं करूँ। पब्लिक लाइफ में आना ठीक है, कोई गवर्नमेंट ऐसी असाइनमेंट दे जिसमें कोई देश का कोई काम करना हो, कोई कमेटी हो, मैं कर लूँगा। इस तरह के काम में तो मैं आज भी कह सकता हूँ कि मैं जाऊँगा, जो कि बिज़नेस से हट के हैं, बिज़नेस से दूर हैं, और इसमें कोई पर्सनल लाभ नहीं है, कोई वेल्थ क्रिएशन नहीं है। पर आया कि वो एक शेप पॉलिटिकल एरिना में लेगी, मेरे को नहीं लग रहा है इस वक्त।
अच्छा, मुझे पचास नहीं तो पचपन।
<laughs> कोई ऐसा मोड़ आ गया ज़िंदगी में तो कह नहीं सकते।
सुनील मित्तल, आपने हमें इतना वक्त दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और जाने से पहले मैं सिर्फ आपको यही कहना चाहूँगा कि I am sure हमारे सुनने वालों को ये आपसे बातचीत बहुत अच्छी लगी होगी। और जैसे मैं सोच रहा हूँ शायद कई और सुनने वालों के मन में भी आ रहा हो कि भगवान करे जो आपकी इतने सब चीज़ों के बावजूद जो आपने एक एक लेवल पे अपनी इनोसेंस और ताजगी बना रखी है, और चाहे वो ज़मीन से जुड़ा होना कहें या उसके लिए कोई और फ्रेज, वो आप पे भगवान हमेशा आशीर्वाद बना के रखे। Thank you very much sir.
Thank you.